Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं कि क्या उन्हें अपनी motorcycle के गर्म इंजन को ठंडा करने के लिए इंजन में ऊपर से पानी डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, और ऐसा करने से क्या-क्या नुकसान हो सकता है और क्या होगा अगर motorcycle के इंजन बहुत ज़्यादा गर्म है और बारिश आ जाए। तो इस बारे में मैं आपको आगे इस वीडियो में टेक्निकल रीजन के साथ डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि जो motorcycle का इंजन गर्म हो रहा है वो किस कंडीशन में और किस वजह से हो रहा है। देखिए, कंडीशन नंबर वन सिंपल सा ये है कि आप अपनी बाइक को लगातार 30 किलोमीटर, 40 किलोमीटर या उससे ज़्यादा टॉप स्पीड में टॉप गियर पे चला रहे हो और इंजन बहुत ज़्यादा गर्म हो जा रहा है, तो ये नॉर्मल है, इस तरह इंजन गर्म होता है। कंडीशन टू ये है कि आप सिंपली अपने बाइक को 5 किलोमीटर या 10 किलोमीटर ही चला रहे हो और इंजन बहुत ज़्यादा गर्म हो जा रहा है, तो ऐसा इसलिए होता है ताकि इंजन का जो cooling सिस्टम है वो सही से काम नहीं कर रहा है या फिर इंजन ऑयल जो है वो ख़राब हो गया है या कम हो गया है। तो कंडीशन टू है, तो सबसे पहले तो आपको अच्छे मैकेनिक को दिखा के अपना ये प्रॉब्लम दूर कर लेना चाहिए। लेकिन कंडीशन वन है, यानी कि तेज गति में चलाने के वजह से इंजन गर्म हो जा रहा है और आप इंजन में ऊपर से ठंडा पानी डाल रहे हो, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जितने भी मेटल एलॉय होते हैं उनकी टेंडेंसी होती है कि जब मेटालिक एलॉय बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, उनका Temperature बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो एक्सपैंड करते हैं, उनका आकार बढ़ता है और ये जो एक्सपेंशन होता है वो माइक्रो लेवल पे होता है, हम अपनी आंखों से वो देख नहीं सकते हैं लेकिन वो एक्सपेंशन होता है। और जैसे ही ये मेटल एलॉय ठंडे होते हैं तो इनका इवन कॉन्ट्रैक्शन होता है, यानी कि ये अपने ओरिजिनल शेप में आ जाते हैं। अब देखिए, आपके motorcycle का इंजन बहुत ज़्यादा गर्म है, आपने उसमें ठंडा पानी डाल दिया। अब उस ठंडा पानी डालने के समय आप देखते होंगे कि जो पानी है उसका वेपोराइजेशन होता है, वो भाप बनता है। वो इसलिए बनता है कि जो पानी होता है वो जब इन जो हमारे पार्ट्स है इनके आउटर सरफेस पर पड़ता है तो वो वहां से हीट को, गर्मी को एब्जॉर्ब कर लेता है। अब इस पे प्रॉब्लम ये आता है कि ये जो सिचुएशन हो जाता है वो हो जाता है अनइवन कॉन्ट्रैक्शन का, यानी कि जो हमारा इंजन का पार्ट हो गया या फिर जो crankcase हो गया है उसका जो आउटर सरफेस है वहां पे Temperature कम हो जाता है, लेकिन उन्हीं पार्ट्स का जो अंदर का सरफेस है वहां पे Temperature ज्यादा होता है। और इससे ये होता है कि एक ही पार्ट का एक ही सरफेस पे Temperature आगे अलग और पीछे अलग हो जाता है और इससे कॉन्ट्रैक्शन सही से नहीं होता है। और पानी से एक और दिक्कत ये आता है कि जो पानी है, फॉर एग्जांपल आप फिन्स का ही देख लो, तो पानी आपने यहाँ पे डाला तो जो पानी है वो पूरा का पूरा सरफेस को एक जैसा ठंडा नहीं करता है, कुछ सरफेस को ज़्यादा ठंडा करता है, कुछ को कम करता है। और ये जो सिचुएशन है वो कहलाता है Thermal Shock का सिचुएशन। अब Thermal Shock का सिचुएशन हो और वहीं दूसरी तरफ अनइवन कॉन्ट्रैक्शन हो, तो इस वजह से क्या होता है कि सबसे पहले तो सबसे ज़्यादा नुकसान Crankcase को होता है। जो Crankcase का स्ट्रेंथ है वो कम हो जाता है, Crankcase की फ्लेक्सिबिलिटी भी कम हो जाती है और Crankcase जो पार्शियली फ्रेजाइल हो जाता है, कमजोर हो जाता है। Crankcase का जो पेंट है, जो कलर है या जो एक्सटर्नल जो भी डिजाइन वगैरह है वो डैमेज होता है। और इस इम्प्रॉपर Temperature से या इम्बैलेंस Temperature की वजह से ये भी होता है कि जो सिलेंडर ब्लॉक, सिलेंडर हेड हो या इसके अलावा जो Crankcase हो, इनमें माइक्रो लेवल पे, बहुत ही कम लेवल पे क्रैक्स भी आ जाते हैं जो दिखते नहीं है, लेकिन वो माइक्रो लेवल पे क्रैक भी आ जाते हैं, डैमेज कर देते हैं इन पार्ट्स को। ये आपका ठंडा पानी। और इसके अलावा स्पार्क प्लग को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, स्पार्क प्लग डैमेज होता है, स्पार्क प्लग का जो सिरामिक बॉडी है वो डैमेज होता है, जितने भी नट है, बोल्ट्स है, जॉइंट्स है, इनमें जंग वगैरह लग जाता है, तो ये पानी के वजह से। और मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूं कि आप अपने गर्म इंजन में जो पानी डाल रहे हो, अगर वो बहुत ज़्यादा ठंडा पानी हो, चिल्ड पानी आपने डाल दिया कि जितना ज़्यादा ठंडा पानी होता है जल्दी ये ठंडा हो जाएगा, तो ये चिल्ड पानी जो है, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी जो भी है वो और ज़्यादा डैमेज करता है इन पार्ट्स को। तो आप इस बात का ख्याल रखें कि आप ऐसा नहीं करें, पानी नहीं डालें। वैसे करना क्या चाहिए मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर क्या हो कि आपने आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो बहुत ज़्यादा गर्म और बारिश आ जाए, तो देखिए आपको समझना होगा कि बारिश के टाइम पे जो एटमॉस्फेरिक Temperature है, यानी कि जो हमारा एटमॉस्फेरिक एयर है, जो वातावरण का हवा का तापमान है वो कम होता है, उस वजह से इंजन बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होते, एक्सट्रीम कंडीशन तक गर्म नहीं होते हैं। दूसरी बात, अगर बारिश आ भी जाए तो कभी-कभी अगर सिचुएशन है आपने 50-60 किलोमीटर से ज़्यादा चलाया हुआ इंजन गर्म है, बारिश आ जाए ठीक है, ऐसा तो ज़रूरी नहीं है कि आप हर दिन 50 से ऊपर चला रहे हो और उसी वक्त बारिश आए। और क्योंकि किसी भी पार्ट्स को जब मैन्युफैक्चर किया जाता है, जब डिज़ाइन किया जाता है, तो नॉर्मल ऑपरेटिंग कंडीशन के हिसाब से डिज़ाइन किया जाता है, कोई एक्सट्रीम केस के हिसाब से डिज़ाइन नहीं किया जाता है। तो नॉर्मली कभी-कभी बारिश आ जाए, इंजन बहुत ज़्यादा गर्म है, तो ये पार्ट्स उस चीज़ को सस्टेन कर लेते हैं, दिक्कत नहीं है। नॉर्मली कभी-कभी आप अगर पानी भी डाल देते हो कभी-कभी तो भी दिक्कत नहीं है, लेकिन आपने हैबिट बना लिया डेली रनिंग करके आए और ठंडा करने के लिए पानी डाल दिए, ये गलत है। इनसे इन पार्ट्स को ज़्यादा नुकसान होता है। आपको सिंपली ये करना चाहिए कि आपको इन पार्ट्स को अपने हिसाब से ठंडा होने के लिए करीब 15 से 30 मिनट तक ब्रेक देना चाहिए और अपने हिसाब से ये जो हमारा ठंडा हो जाते हैं। और अगर cooling सिस्टम सही है, लिक्विड cooling वगैरह इंजन दिया हुआ है तो, तो और जल्दी ठंडा हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले।
मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.